नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel Desh ki Saan Hamare kisan में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लहसुन की खेती से संबंधित संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं, जिसमें हम आपको बताएंगे कि लहसुन को बुआई के लिए सबसे अच्छा समय कौन सा रहता है, तापमान बुआई के लिए कितना रहना चाहिए, कौन सा समय आपको बुआई करनी है और मिट्टी कौन सी होनी चाहिए, कौन सी मिट्टी अच्छी उपजाऊ मानी जाती है लहसुन के लिए, खेत को कैसे तैयार करना है और खेत को तैयार करने के बाद बुआई के समय कौन-कौन सा खाद डालना है। उसके बाद हम बात करेंगे वैरायटी आपको कौन सी लेनी है और आपको कितना बीज प्रति जो एकड़ के हिसाब से डालना है दोस्तों, उसकी बात भी करेंगे दोस्तों। और आपको बुआई के समय कितनी कितनी दूरी रखनी है बीज के मध्य में, वो भी आपको बताएंगे। बीज उपचार आपको कैसे करना है, खरपतवार नियंत्रण आपको फसल में कैसे करना है और जो खेती लहसुन की खेती में पर बीघा कितना खर्चा या पर एकड़ कितना खर्चा आता है उसकी बात करेंगे दोस्तों। और पर एकड़ कितना उत्पादन आता है उसकी भी बात करेंगे। उसके बाद बात करेंगे लहसुन की समय अवधि क्या-क्या होती है, कितनी दिनों में पककर तैयार हो जाती हैं और बीच में आपको कौन-कौन से स्प्रे करने हैं उसकी जानकारी भी हम देने वाले हैं दोस्तों। और साथ में सबसे महत्वपूर्ण जानकारी दोस्तों, सबसे ज़्यादा किसान जिनमें कंफ्यूज होता है कि इसमें खाद कौन-कौन सी डालनी है उसकी जानकारी भी देने वाले हैं दोस्तों। तो आप वीडियो में अंत तक बने रहें और लास्ट में हम बताएंगे कि लहसुन की खेती से आप पर एकड़ कितना मुनाफा कमा सकते हैं दोस्तों। तो आपसे निवेदन है कि आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें, जिससे कि आपको पूरी जानकारी सही सटीक तरीके से मिल जाएगी। तो वीडियो को पूरा देखें और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक जानकारी पहुंचाने के लिए शेयर जरूर करें, जिससे वो भी इस जानकारी का लाभ ले सके और हमने जो मेहनत की है वो सफल हो सके दोस्तों। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें और आपने कितने बीघे की लहसुन बोई है, कौन सी वेराइटी की बोई है, कौन से समय पर बोने वाले हो, ये चीज़ें कमेंट भी जरूर करें, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई आपके जो सवाल या सुझाव है उनसे अवगत हो सकें। और खेती से संबंधित कोई सवाल हो तो वो भी आप कमेंट के माध्यम से हमें पूछ सकते हैं, हम उनके जवाब जरूर देंगे दोस्तों। और आगे आने वाली समय समय पर जो खेती से संबंधित और मंडी भाव से संबंधित जानकारियां है वो अगर समय समय पर आप जल्दी से जल्दी प्राप्त करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, जिससे कि वह वीडियो आप तक बिना देरी के पहुंच जाएंगे और आप तक कोई भी देरी नहीं लगेगी वीडियो को आने में। इसलिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें दोस्तों। तो आइए शुरू करते हैं दोस्तों। सर्वप्रथम बात करें लहसुन बुआई के सही समय की, तो यह लहसुन का दोस्तों वैरायटी के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप ऊटी वैरायटी की लहसुन लगा रहे हो तो उसके लिए दोस्तों एक सितंबर से लेकर 30 सितंबर का समय काफ़ी अच्छा माना गया है। और अगर आप दूसरी अदर वैरायटी की लहसुन, जो अपनी देसी लहसुन या जीटू लहसुन ये लगा रहे हो, तुलसी ये वैरायटियाँ लगा रहे हो, तो आप एक अक्टूबर से लेके जो 30 अक्टूबर का समय होता है उसे काफ़ी अच्छा माना गया है। और अगर आपके इधर थोड़ा पानी लेट तक गिरा है तो आप उसे पंद्रह नवंबर तक भी बुआई कर सकते हो दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। बुआई के समय दोस्तों अगर तापमान की बात करें तो 15 डिग्री सेल्सियस से लेके 35 डिग्री सेल्सियस का ताम तापमान अच्छा माना जाता है दोस्तों, उसमें लहसुन में रोग कम लगता है।
दोस्तों, अगर अब हम बात करें मिट्टी की तो मिट्टी में दोस्तों जिस मिट्टी में पीएच मान 5.5 से लेके 7.5 तक होता है, वो मिट्टी इसमें काफ़ी अच्छी मानी जाती है। जिसमें दोस्तों जो दोमट मिट्टी और हल्की भुरभुरी मिट्टी होती है, वो लहसुन की खेती के लिए काफ़ी उपयुक्त मानी जाती है। वैसे तो दोस्तों यह बलुई मिट्टी और काली मिट्टी में भी हो जाती है, पर उसमें थोड़ा उत्पादन का फ़र्क आता है दोस्तों। अब बात करें दोस्तों खेत की तैयारी की तो आपको खेत को अच्छे से सुखाने के लिए इसको हल के द्वारा, प्लाव के द्वारा या जो कल्टीवेटर होता है उसके द्वारा दो से तीन बार गहरी जुताई करना है, जिससे कि खेत में जो बारिश की नमी है वह समाप्त हो जाएगी और खेत अच्छी तरह से सूख जाएगा, जिससे कि वो तैयार भी अच्छा होगा और उसमें जो फफूंद होती है बारिश की वह भी गर्मी के कारण ख़त्म हो जाएगी, खेत सूखने के कारण ख़त्म हो जाएगी। इसलिए आपको दो से तीन बार अच्छी गहरी जुताई करनी है, जिससे कि जो खरपतवार के बीज होते हैं वो भी गहराई में चले जाएंगे और आपकी जो फसल होगी उसमें वो दिक्कत पैदा नहीं करेंगे। तो आपको अच्छे से गहरी जुताई करनी है, खेत की नमी खत्म होने के बाद ही बुआई करनी है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों आपको उसमें प्रति एकड़ तीन से चार ट्राली जो होता है देसी गोबर का खाद डालना है। इसमें आपको ये ध्यान रखना है दोस्तों कि पूरे खेत में देसी गोबर की खाद एक समान रूप से फैलानी है आपको और उसमें पकी हुई खाद होनी चाहिए दोस्तों। अपने को कच्ची खाद या जो कच्चा कचरा होता है वो नहीं डालना है खेत में, उससे दोस्तों फंगस जनित रोग भी पनपते हैं और जो खरपतवार उगने की समस्या भी आती है दोस्तों। इसलिए हमें जो पक्का खाद होता है, गोबर का खाद होता है, वह हमें लेना है, जिससे कि जो भूमि में उपजाऊ क्षमता होती है वह काफ़ी बढ़ जाएगी और पकी हुई गोबर की खाद लहसुन की खेती के लिए काफ़ी अच्छी मानी जाती है। तो आपको गोबर की खाद डालना है और गोबर की खाद पकी हुई डालना है दोस्तों। और दोस्तों आप, अगर आपने ट्राइकोडर्मा युक्त जो गोबर की खाद होती है वह तैयार कर रखी है या केंचुआ खाद तैयार कर रखी है तो वह भी आप इसकी जगह डाल सकते हो। और अगर आपने इससे पहले वाली फसल में गोबर की खाद डाल दी थी तो अभी आप नहीं डालते हो तो भी चलेगा दोस्तों, पर गोबर की खाद हमें हर छः माह से दस माह में डालनी आवश्यक होती है दोस्तों। गोबर की खाद डालने के बाद में आपको खेत की अच्छे से समतलीकरण करना है, जो कि आप हेरो, पाटा या रोटावेटर की मदद से अच्छे से भुरभुरा खेत को बना सकते हो, जिसमें कि दोस्तों खेत समतल हो जाएगा और बुवाई में हमें सहायता होगी दोस्तों। खेत तैयार होने के बाद में दोस्तों बात आती है हमें किस्म का चयन करना है। तो दोस्तों अगर आपके पास अच्छी वाली किस्म है तो आप वो घर का बीज भी इस्तेमाल कर सकते हो, और अगर आपका उस वेराइटी का उत्पादन अच्छा नहीं आ रहा है तो आप अच्छी वेराइटी का जो रिया वन क्वालिटी होती है, जी टू, जी वन, तुलसी या जो अपनी देसी अमलेटा होती है वो क्वालिटी की वेराइटियों में से चयन कर सकते हो दोस्तों। इन सभी वेराइटियों की विस्तृत जानकारी का वीडियो भी हमने जो लहसुन की उन्नत किस्में होती है उनके संबंधित वीडियो बना रखा है, उसमें पूरी जानकारी, इनका जो प्रिपरेशन का समय, इनकी जो तैयार होने की अवधि होती है, इनकी विशेषता और कमियां सभी उसमें वीडियो में बता रखी हैं, तो वो भी आप जाकर देख सकते हो दोस्तों। तो उसमें से आपको अच्छे सा बीज चयन कर लेना है और चयन करने के बाद में आपको उन उनकी जो गांठें होती है वो मध्यम आकार की लेनी है दोस्तों।
अगर ज़्यादा छोटी लेते हैं हम तो उसमें छोटा अंकुरण होता है और हमारी गठान भी छोटी बनती है दोस्तों। इसलिए आपको मध्यम या बड़े आकार की गठान लेकर उसे कलियों को छुड़ाना है। एक एक करके हाथों से कलियाँ छुड़ाना अच्छा माना जाता है दोस्तों। लहसुन की कलियाँ करते समय दोस्तों हमें पैरों का और मशीन का इस्तेमाल नहीं करना है दोस्तों, जहाँ तक हो सके वहाँ तक नहीं करना है, हमें हाथों से ही कलियाँ छुड़ानी है। क्योंकि दोस्तों कलियाँ अगर हम जो छुड़ाते हैं या कलियाँ करते हैं, गठान से कलियाँ करते हैं, तो उस समय अगर हमारी कलियाँ डैमेज हो जाती हैं तो उनका अंकुरण तो हो जाता है, पर बाद में जाकर फफूंद की समस्या होकर वह धीरे धीरे उकटा रोग के रूप में सूखने लगती है दोस्तों। इसलिए जहाँ तक हो सके वहाँ तक हमें हाथों से ही जो होती है कलियाँ करनी होती हैं। उसके बाद दोस्तों हमें कलियों को जो होता है उपचारित करना होता है, फफूंदनाशक और कीटनाशक से हमें उपचारित जरूर करना है दोस्तों, क्योंकि फसल लहसुन की फसल लंबी अवधि की फसल है और उसमें अगर हम उपचारित करें बिना बोएँगे तो उसमें फफूंद लगने की समस्या आएगी और हमारी जो फसल होती है उसमें रोग ज़्यादा आएंगे दोस्तों। इसलिए हम कार्बेंडाजिम या मेनकोजेब से या आप कोई सा भी अच्छा फंगिसाइड लेकर उपचारित जरूर करें दोस्तों, जिससे कि उसकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी रहेगी और वह उत्पादन अच्छा देगी। उसके बाद बात आती है बुआई के तरीकों की, तो आप दो से तीन तरीकों से बुआई कर सकते हैं। या तो आप जो मल्चिंग पेपर वाली जो बेड वाली विधि है वह लगाकर भी चौपाई कर सकते हो, जिससे कि जो खरपतवार उगने की समस्या भी नहीं आती है और टेम्परेचर भी मेंटेन रहता है दोस्तों। और इसमें काफ़ी अच्छे कंद की साइज बनती है और उत्पादन भी इसमें काफ़ी अच्छा आता है दोस्तों। तो आप ये वाली विधि भी अपना सकते हो, या फिर आप जो अपनी क्यारियाँ क्यारियों वाली विधि होती है वो भी अपना सकते हो दोस्तों। इसमें भी अगर समतल ज़मीन है तो इसमें भी काफ़ी अच्छा उत्पादन आता है। या फिर आप जो बेड वाली विधि होती है बिना मल्चिंग पेपर वाला जो बेड होता है वह भी तीन फीट चौड़ाई वाली जो होती है वह कर सकते हो दोस्तों, और उसमें चौपाई कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों जो ज़्यादा रकबा या ज़्यादा लहसुन लगाते हैं वह जो सीडील होती हैं या जो लहसुन का बुआई का प्लांटर होता है उसके द्वारा भी बुआई करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आपके उधर जो चलन में हो, जो अच्छा माना जाता है उससे आप बुआई कर सकते हो। पर दोस्तों सबसे अच्छा माना जाने वाला जो विधि है वह हाथों से जो रोपाई अपन करते हैं, हाथों से जो लहसुन की चौपाई करते हैं वह काफ़ी अच्छी मानी जाती है। अब बात करें दोस्तों बीज से बीज की दूरी की, तो आपको जो बीज से बीज की दूरी है उसको जो कली से कली की दूरी है वह लगभग तीन से चार इंच रखना है, और आप जो लाइन से लाइन की दूरी होती है उसे पाँच से छः इंच रख सकते हो दोस्तों, जिससे कि कंद का आकार भी अच्छा बनेगा और उसे पोषक तत्वों की कमी नहीं आएगी। और आपको अगर गहराई की बात करें तो एक से डेढ़ इंच गहराई में इसे बोना है दोस्तों। ज़्यादा गहराई में बोने से कंदों का साइज छोटा रह जाता है। इस प्रकार से दोस्तों आपको प्रति एकड़ लहसुन की तीन कुंटल बीज की आवश्यकता लगेगी दोस्तों, जिसमें उत्पादन भी अच्छा आएगा और आपको फायदा भी अच्छा मिलेगा दोस्तों। बुआई के समय आपको एक बात और ध्यान रखनी है, जो कली का नुकीला हिस्सा होता है उसे ऊपर रखना है, जिससे कि अंकुरण जल्दी होगा और गठान भी अच्छी बनेगी।
अब बात करें दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण सवाल की कि हमें जो बेसिक में खाद क्या क्या देना है, बेसल डोज में खाद क्या क्या देना है, बुआई के समय साथ में क्या क्या खाद देना है दोस्तों। तो आपको जो एन पी के बारह बत्तीस सोलह या जो डाई अमोनियम फास्फेट यानी कि डी ए पी अट्ठारह छियालीस, दोनों में से कोई भी एक का चयन करना है और एक बोरी प्रति एकड़ यानी कि 50 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से ये लेना है। आप एन पी के बारह बत्तीस सोलह की जगह अट्ठारह छियालीस डी ए पी लेंगे तो उसमें फास्फोरस की मात्रा आपको ज़्यादा मिलेगी दोस्तों। तो आपको 50 किलो डी ए पी लेना है और साथ में एक कट्टा यानी कि 50 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको जो पोटास होता है एम ओ पी वो लेना है। और इसके साथ में दोस्तों 10 से 12 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आपको जो सल्फर होता है, बेंटोनाइट सल्फर, जो कि डस्टर फॉर्म में भी आता है, पाउडर फॉर्म में भी आता है और दानेदार में भी आता है, आपके यहाँ पर जो अवेलेबल हो आप 90% वाला ले सकते हो। और इसके साथ में नाइट्रोजन की पूर्ति के लिए दोस्तों आप यूरिया का इस्तेमाल भी कर सकते हो और जो अमोनियम फास्फेट होता है या अमोनियम सल्फेट होता है, दोनों में से कोई भी आप 15 से 20 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आप यूरिया, अमोनियम फास्फेट या अमोनियम सल्फेट तीनों में से कोई भी 15 से 20 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से एक चीज़ आपको ले लेना है। और दोस्तों सभी तरह के पोषक तत्वों की पूर्ति के लिए 8 से 10 किलो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का जो कॉम्बी पैक आता है वह लेकर आपको इसके साथ में मिला लेना है दोस्तों। और अगर आपके यहाँ पर शुरुआत में जड़ों में जो कीड़े की समस्या होती है तो आप फिप्रोनिल zero point zero three percent वाला जो रिजेंट के नाम से आता है वह कीटनाशक को भी जो दानेदार फॉर्म में कीटनाशक आता है वह भी साथ में मिलाकर इस्तेमाल कर सकते हो दोस्तों। दोस्तों बताए गए सभी उर्वरकों को आपको अच्छी तरह से मिला लेना है पल्ली पर डालकर और आपको खेत में जो होता है छिड़क देना है दोस्तों। आप बुआई के पहले भी यह डाल सकते हो और चौपाई करने के बाद पानी देने से पहले भी इसे छिड़क सकते हो। और इनमें से अगर आपको कोई नहीं मिल रहा है तो भी आपको कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप जो फर्स्ट निंदाई करोगे उस समय जो बचा हुआ खाद है वो दे सकते हो दोस्तों। इसमें से अगर आपको कोई नहीं मिल रहा है तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको जब पहली निंदाई कराओगे या खुदाई कराओगे तब आप वो खाद बाकी बचा हुआ दे सकते हो। अब अगर बात करें दोस्तों खरपतवार नियंत्रण की, तो आप बुआई के समय भी खरपतवार नियंत्रण कर सकते हो, जिससे कि खरपतवार उगने से पहले ही खत्म हो जाएगा और लंबे समय तक उगेगा नहीं दोस्तों। तो उसके लिए आप बुआई के तुरंत बाद जो पेंडामेथलिन जो दवाई होती है वह 30% वाली लेकर एक लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से 200 लीटर पानी में मिलाकर आपको पूरे एक एकड़ में स्प्रे कर देना है दोस्तों, जिससे कि खरपतवार जो प्री इमरजेंसी हर्बिसाइड है उसके द्वारा उगने की सम उगेगा ही नहीं और वहीं पर ख़त्म हो जाएगा। और अगर आप ये स्प्रे नहीं कर पाते हैं तो जो पोस्ट इमरजेंसी हर्बिसाइड होता है, जो कि 30 दिनों के लगभग बुआई के 30 दिन बाद लहसुन को उगने के बाद में या खरपतवार के उगने के बाद में दिया जाता है, वह भी आप कर सकते हो, जिसमें कि प्रोपाक्विजाफोप पाँच प्रतिशत और जो ऑक्सीफ्लोरफेन बारह प्रतिशत वाला जो कॉम्बिनेशन आता है उसका इस्तेमाल करके आप खरपतवार को नियंत्रित कर सकते हो दोस्तों। पर जो बाद वाला होता है उसमें लहसुन को झटका लगता है, जो अपन ऑक्सीफ्लोरफेन और फोप का इस्तेमाल करते हैं, उससे लहसुन को झटका लगता है। इसलिए आप अगर जो पेंडामेथिलिन तीस प्रतिशत का इस्तेमाल करते हो तो वो अच्छा माना जाता है। और अगर आपके यहाँ पर खरपतवार की समस्या कम है या नहीं है तो आप निंदाई गुड़ाई के द्वारा ही खरपतवार नियंत्रण करें दोस्तों, उससे क्वालिटी भी अच्छी बनेगी और कम खर्चे में काम हो जाएगा दोस्तों। और अगर आप पेंडामेथिलिन का इस्तेमाल कर रहे हो दोस्तों तो उसमें ध्यान रखें कि उसकी मात्रा कम या ज़्यादा आपको नहीं करनी है। एक लीटर को पूरे एकड़ में लाना है तो और 200 लीटर पानी में मिलाकर आपको स्प्रे करना है, या फिर जो खेत की मिट्टी होती है उसमें मिलाकर भी आप जो छिड़क सकते हो और तत्काल में पानी दे देना है दोस्तों। अब बात करें दोस्तों सिंचाई की, तो आपको सिंचाई लहसुन की जो चौपाई करने के तुरंत बाद में दे देना है दोस्तों, ज़्यादा लेट नहीं करना है, नहीं तो कलियां पड़ी पड़ी बिगड़ने की समस्या आती है और उसमें फफूंद जनित रोग लगते हैं। सिंचाई की विधियों की बात करें तो सिंचाई की दो से तीन विधियाँ हैं। अगर आपने बेड पर लगा रखा है तो आप ड्रिप इरिगेशन के द्वारा भी दे सकते हैं। अगर आपने क्यारियों में बुआई कर रखी है तो आप जो स्प्रिंकलर होते हैं उनके द्वारा भी सिंचाई कर सकते हो, और जो अपनी सीधी डायरेक्ट वाली सिंचाई विधि होती है उसके द्वारा भी सिंचाई कर सकते हो दोस्तों। आप अपनी जगह के अनुसार, जगह अगर समतल है या ढलान वाली है उसके हिसाब से सिंचाई का तरीका देख सकते हो दोस्तों। अगर आपके यहाँ पर पानी की समस्या है और पानी कम है तो ड्रिप इरिगेशन या स्प्रिंकलर वाली जो विधि होती है उससे काफ़ी अच्छा माना जाता है। और इस विधि का एक फ़ायदा हो रहा है कि इसमें थ्रिप्स का जो रोग होता है वह कम लगता है दोस्तों। अब अगर दोस्तों बात करें सिंचाई के बीच के अंतराल की, तो आपको शुरुआत में 10 से 12 दिन पर लगातार सिंचाई करते रहना है दोस्तों, मौसम को देखते हुए। और बाद में जाकर जब परिपक्वता की स्थिति में लहसुन आ जाती है उस समय आपको 15 से 20 दिन या 18 दिन में आपको सिंचाई करते रहना है दोस्तों। और जब आपकी फसल में 20 से 25 परसेंट प्रतिशत तक डोडियाँ निकल जाती हैं, वो परिपक्व स्थिति में आ जाती हैं, तब आपको सिंचाई बंद कर देना है दोस्तों। इन सिंचाई के बारे में और सिंचाई लास्ट सिंचाई कब करनी है इसके बारे में हमारे चैनल पर वीडियो बना रखें और आगे भी आपको जानकारी देते रहेंगे। तो आप इन सब जानकारी, आगे की जानकारियों के लिए भी हमारे चैनल के साथ बने रहें दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। उसके बाद दोस्तों अगर बात करें इसमें रोग नियंत्रण की, तो इसमें सबसे ज़्यादा रोग लगता है जो थ्रिप्स या रस चूसक कीटों का रोग होता है दोस्तों, और फफूंद जनित रोग होता है। ये दो रोग के अलावा ज़्यादा रोग देखने को नहीं मिलते हैं। तो उसके लिए आपको एक से दो स्प्रे करने पड़ेंगे, जिसमें आप शुरुआती अवस्था के कीटों को कंट्रोल करने के लिए प्रति लीटर पानी में 15 एम एल इमिडाक्लोप्रिड सत्रह पॉइंट आठ प्रतिशत इसी फॉर्म में आता है वो ले सकते हो। लेमड़ा साइलोथिन पाँच प्रतिशत इसी फॉर्म वाला तीस एम एल लेना है। और जो फंगिसाइड आता है कार्बनडाजिम बारह प्रतिशत प्लस मेनकोजेब तिरसठ प्रतिशत डब्ल्यू पी फॉर्म में आता है, वह चालीस ग्राम प्रति पंद्रह लीटर पानी में लेकर आपको डेढ़ सौ लीटर पानी प्रति एकड़ के हिसाब से लेना है दोस्तों, और स्प्रे कर देना है। आपको प्रति एकड़ दोस्तों पंद्रह लीटर वाले दस पंप जरूर लेने हैं, यानी कि प्रति एकड़ आपको डेढ़ सौ लीटर पानी जरूर लेना है। और साथ में जो स्टिकर आता है या चिपको आता है वह भी जरूर मिलाना है।
उसके बाद दोस्तों सेकेंड स्प्रे में जब ज़्यादा थ्रिप्स आपको दिखाई देने लगे, तब आप जो इमिडाक्लोप्रिड 40 प्रतिशत प्लस फिप्रोनिल 40 प्रतिशत डब्ल्यू डी जी फॉर्म में जो फार्मूला आता है, वह छः से सात ग्राम प्रति पंद्रह लीटर पानी में, और जो फंगीसाइड आता है रेडोमिल गोल्ड, वह पंद्रह ग्राम प्रति पंद्रह लीटर पानी में आपको लेकर डेढ़ सौ लीटर प्रति एकड़ पानी लेकर स्प्रे करना है दोस्तों। इसके साथ में तत्काल रिजल्ट के लिए आप जो प्रोफेनोफास प्लस साइपरमेथ्रिन का कॉम्बिनेशन आता है, वह 25 एम एल प्रति 15 लीटर में पानी में मिलाकर स्प्रे कर सकते हो दोस्तों। इसके बाद आपको थ्रिप्स की समस्या बिल्कुल कंट्रोल हो जाएगी और अगर ज़्यादा टेम्परेचर पड़ता है तो आप इसी प्रकार के एक दो स्प्रे और कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों बात करें तो खरपतवार नियंत्रण के लिए आपको समय समय पर निंदाई गुराई कराते रहना है, एक दो बार निंदाई गुराई और खुदाई जरूर करा लेना है दोस्तों, जिससे कि ज़मीन पोची रहेगी और कंद उसका अच्छा बनेगा। और आपको समय समय पर दोस्तों उर्वरकों की पूर्ति के लिए जो निंदाई के समय 25 किलो पोटास और जो 15 किलो आप डीएपी और एक्स्ट्रा दे सकते हो दोस्तों। तो इसके अलावा आप बेसल डोज में जो कोई खाद छूट गया है तो वह भी आप निंदाई के समय दे सकते हो। और इसके बाद में जब फसल 70 से 80 दिन की आपकी हो जाती है, उस समय आपको 10 से 12 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से कैल्शियम नाइट्रेट दे देना है, जिससे कि कंद का आकार और चमक अच्छी बनेगी दोस्तों। इसके बाद दोस्तों बात करें एनपीके जो वाटर सोल्यूबल होते हैं वह हम कब कब देने हैं, तो उसकी बात करें तो आपको जो एनपीके उन्नीस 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 होता है वह आपको 30 से 35 दिन की अवस्था पर स्प्रे करना है दोस्तों। और आपको जो एनपीके जीरो बावन चौंतीस होता है वह 50 से 60 दिनों पर स्प्रे करना है और 80 से पिचासी दिन की जब फसल आपकी हो जाती है तब आपको एनपीके जीरो जीरो पचास का स्प्रे करना है। और साथ में अगर आपकी जो वो हाइट ज़्यादा हो गई है, आपके जो लहसुन की हाइट ज़्यादा हो गई है और कंद छोटे हैं, तो आप कोई सा भी अच्छा वाला प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर भी लेकर स्प्रे कर सकते हो दोस्तों। और इसके साथ में आप बोरोन भी मिक्स करके दे सकते हो, जिससे कि कंदों का आकार भी अच्छा रहेगा और चमक भी बरकरार रहेगी दोस्तों। तो आपको प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर 8 से 10 एम एल प्रति 15 लीटर पानी में लेकर स्प्रे करना है। और जो बोरोन की मात्रा है दोस्तों वह आपको 25 ग्राम प्रति 15 लीटर पानी में लेना है दोस्तों। और एनपीके की बात करें तो आपको प्रति 15 लीटर पानी में 80 ग्राम जो एनपीके होता है वह लेना है, चाहे वह एनपीके उन्नीस उन्नीस हो या एनपीके जीरो बावन चौंतीस हो या एनपीके जीरो जीरो पचास हो, आपको बराबर मात्रा लेनी है दोस्तों। अब दोस्तों बात करें लहसुन उखाड़ने के समय की, तो लगभग लहसुन दोस्तों परिपक्वता इसका समय होता है लगभग 120 दिन से लेकर 140 दिन इसमें परिपक्व होने में लग जाते हैं दोस्तों। यह दोस्तों वेराइटी के ऊपर भी डिपेंड करता है, वेराइटी अगर अलग-अलग होती है तो यह समय भी कम ज़्यादा हो सकता है, पर कम से कम 120 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा एक 40 से 45 दिन तक की समय अवधि में फसल पककर तैयार हो जाती है। जब आपकी फसल में 50 प्रतिशत डोरियाँ निकल आती हैं, तब आपको समझ जाना चाहिए कि फसल संकेत कर रही है कि अब हार्वेस्टिंग का टाइम हो गया है। तो आपको फसल को उखाड़ लेना है दोस्तों, और उखाड़ कर पुलिया बनाकर आप एक जगह एकत्रित भी कर सकते हो, जिससे कि उसकी भंडारण क्षमता बढ़ जाती है। और अगर आप तत्काल बेचना चाहते हो तो आप खेतों में भी एक दो धूप लगाकर उसे कटवा कर बेच सकते हो दोस्तों। और अगर आपने पुलिया बंधवाई है तो आप पुलिया बंधवा कर आराम से एक जगह इकट्ठा करके फिर आराम से भी कटवा सकते हो, जिससे कि उसकी नमी खत्म हो जाएगी, उसमें अच्छी धूप के कारण जो होती है उसका पर्दा मजबूत हो जाएगा और उसमें नमी नहीं होगी, जिससे कि उसकी भंडारण में अच्छी स्थिति रहेगी दोस्तों। फिर आपको सफाई से कटवा कर उनको जूट के बारदान में भरने की कोशिश करें दोस्तों। जूट के बारदान में भरकर आपको जो गोदाम में जमा देना है। हार्वेस्टिंग के बारे में और बाकी सब जानकारियों के बारे में भी विस्तृत वीडियो हमने चैनल पर डाल रखे हैं, वह आप एक एक करके भी आप सारे वीडियो देख सकते हो दोस्तों। चाहे वह शुरुआत से लेकर अंत तक की सभी प्रक्रिया हमने बताई है, उनके अलग अलग वीडियो भी हमने चैनल पर डाल रखे हैं जो आप देख सकते हो, और आगे भी समय समय पर हम अपलोड करते रहेंगे दोस्तों। वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, पर इसमें दोस्तों हमें लगता है कि जानकारी कुछ भी नहीं छूटी होगी। अगर और भी कोई जानकारी छूट गई हो तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। आपको वीडियो कैसा लगा यह भी कमेंट में ज़रूर बताएं, और आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो वह भी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे कि आपके सुझाव से ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई अवगत हो सकेंगे, आपके नॉलेज ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक जा सकेंगे। और अगर आपके कोई सवाल हो तो वह भी कमेंट करें, जिससे कि हम आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे। आपको वीडियो कैसा लगा यह कमेंट में ज़रूर बताएं दोस्तों, और वीडियो लाइक और शेयर जरूर करें, जिससे कि हमारा उत्साह बढ़ सके दोस्तों। इसमें हमने लहसुन की संपूर्ण जानकारी शुरुआत से लेकर अंत तक की देने का प्रयास किया है, और भी आगे हम कौन सा खाद कौन सी दवाई जब जब डालेंगे तब तक आपको बताते रहेंगे। अब बात करें दोस्तों इसके प्रति एकड़ खर्चे की, तो लगभग इसमें 45 से पचास हज़ार रुपये प्रति एकड़ का खर्चा आता है दोस्तों। अगर बीज महंगा पड़ता है तो यह खर्चा ज़्यादा भी हो सकता है, और अगर बीज का भाव हमें कम में मिल जाता है तो इसकी ये खर्चा पाँच से सात हज़ार कम भी हो सकता है। तो दोस्तों अंदाजन इसका खर्चा हम 45 से पचास हज़ार मान सकते हैं। और अब इसके प्रोडक्शन की बात करें तो यह 55 से 60 क्विंटल प्रति एकड़ के हिसाब से इसका उत्पादन हो जाता है दोस्तों, जो कि लगभग हम एवरेज भाव पाँच से छः हज़ार भी माने तो ये तीन लाख के आसपास चला जाता है दोस्तों, जिसमें से हम पचास हज़ार रुपये खर्चा भी काट दें तो हमें दो लाख रुपए से ढाई लाख रुपए प्रति एकड़ की जो आमदनी या मुनाफा हो जाता है दोस्तों। पर दोस्तों यह सब भाव के ऊपर डिपेंड करता है। बहुत सारे साल किसानों को जो 1500 से 2000 रुपये या 800 से 1200 रुपये प्रति क्विंटल में भी लहसुन बेचना पड़ता है, तब उसे घाटा भी उठाना पड़ता है दोस्तों, तो कभी-कभी मुनाफा भी हो जाता है दोस्तों। तो खेती में तो बहुत रिस्क है, घाटा और मुनाफा चलता रहता है। आप जितने बीघे की लहसुन हर साल लगा रहे हो उतने बीघे की ही लगाए, ना ज़्यादा लगाए ना कम लगाए, जिससे कि आपको घाटा और मुनाफा का विचार नहीं करना पड़ेगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।